तो डियर स्टूडेंट, ये है BA 1st year के फ़र्स्ट सेमेस्टर की sociology यानी कि समाजशास्त्र की स्पेशल क्लास, और इस स्पेशल क्लास से ही आप सभी की परीक्षा में प्रश्न आने वाले हैं। यदि आप इस वीडियो को लास्ट तक देख लेते हैं तो आप गारंटी दे रहे हैं आपको परीक्षा में कोई भी फेल नहीं कर सकता। आप खुद ही अभी आप लोग कहेंगे कि जब पेपर देकर आएंगे तब बोलेंगे अभी तो आप लोगों को खुद ही नहीं पता कौन से क्वेश्चन आएंगे, लेकिन मैं आपको बताने वाला हूं कि कौन-कौन से क्वेश्चन आए आएंगे, ठीक है, और उसका उत्तर भी हम आपको बताने वाले हैं, सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन ही नहीं। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, जो जो मैं प्रश्न बताऊंगा उसका उत्तर तैयार करके जाएंगे, तो ये पूरी तरह आपके एग्जाम में हेल्पफुल साबित होगी वीडियो, ठीक है। तो ये BA 1st year के फ़र्स्ट सेमेस्टर समाजशास्त्र sociology वाले छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है। पहला प्रश्न है कि संयुक्त परिवार किसे कहते हैं। एक तरीके से स्पेशल क्लास है और महासंग्राम टाइप की भी है, ठीक है, तो ध्यान से बने रहेंगे वीडियो में। तो संयुक्त परिवार का मतलब ये होता है कि एक संयुक्त परिवार में तीन या तीन से अधिक पीढ़ियों के सदस्य साथ साथ एक ही घर में निवास करते हैं, उनकी संपत्ति सामूहिक होती है, वो एक ही रसोई का आ, बना भोजन करते हैं, सामूहिक पूजा में भाग लेते हैं, परस्पर किसी न किसी नातेदारी व्यवस्था से संबंधित होते हैं। संयुक्त परिवार के सदस्य परस्पर अधिकारों व दायित्वों को निभाते हैं, ठीक है। मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं एग्जाम्पल के साथ, ठीक है, कि जैसे कि मान लीजिए आपके बाबा जी थे, ठीक है, तो आपके बाबा जी प्लस प्लस उनके भाई जी जो थे, ठीक है, आपके बाबा जी और आपके बाबा जी के, ठीक है, दो पुत्र हुए और दो पुत्र में मान लीजिए कि एक, ए, मान लीजिए उनके भी दो दो तीन तीन पुत्र हुए, ठीक है, यानी कि तीन पीढ़ी से लगातार आपके बाबा जी, आपके पिताजी और आप, ठीक है, और आपके चाचा जी फिर दादाजी, ठीक है, ये सब लोग एक ही साथ एक ही घर में रहते हों और एक ही साथ खाना इन सभी का बनता हो, ठीक है, और साथ साथ में एक ही रसोई में खाना बनता हो, पूजा पाठ में सभी लोग एक साथ भाग लेते हो, ठीक है, किसी नातेदारी में एक जैसा व्यवहार हो सबसे, कि रिश्तेदारी की ये नहीं कि ये हमारे खास हैं तो हमारे हैं, मतलब कि सभी के लिए इक्वल होने चाहिए, ये नहीं कि हमारे स्पेशल है तो हमसे अच्छे से बर्ताव करें, ये उनके रिश्तेदार हमारे भाई के रिश्तेदार हैं तो उनसे हम दूसरी तरह, ठीक है, व्यवहार करें, तो मतलब कि इस तरह नहीं, मतलब कि इक्वल सबके साथ सेम व्यवहार और सामूहिक पूजा, सामूहिक धन जो जो कमाया जाए वो एक मुखिया हो उसी को सौंपा जाए और जब भी किसी की ज़रूरत हो तो उससे वो ले लिया जाए, ठीक है। तो कुल मिला के उसको हम संयुक्त परिवार कहेंगे, जहाँ पर तीन से अधिक के जो पीढ़ी के लोग होते हैं वो एक साथ रहते हैं, ठीक है। तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ चुका है, तो ध्यान रखेंगे, प्रश्न आपकी परीक्षा में फंसेगा, पिछले साल आ चुका है, ठीक है, तो इसलिए मैंने इस पर ज़्यादा फोकस किया ताकि आप लोग तैयार कर सके, ठीक है। पूरा यहाँ पर जानकारी दी गई है, ठीक है। और एक और परिभाषा है कि एक संयुक्त परिवार में दादा दादी, माता पिता, चाची चाचा, चचेरे भाई एवं उनकी पत्नियां व बच्चे, विधवा बहनें एवं बेटियां होती हैं, किंतु हमें और ठीक है, प्रमुखतया ग्रामों में संयुक्त परिवार का प्रचलन अधिक है। और एक विद्वान है जिनका नाम है जे डी मेन, इन्होंने अपनी पुस्तक हिंदू लॉ एंड कस्टम में माला, ठीक है, मालाबार के नायरों में प्रचलित संयुक्त परिवार जिसे थारवाड कहते हैं को इस व्यवस्था का उदाहरण माना है। मतलब कि संयुक्त परिवार इसमें जिसमें मान लीजिए आपके दादी दादाजी, ठीक है, पिताजी, चाचा जी, चचेरे भाई, पत्नियां, विधवा यानी बहनें सब रहती हों, ठीक है, उसे को हम संयुक्त परिवार कहेंगे, सिंपल सी परिभाषा। अगला है कि विवाह का अर्थ बताइए, विवाह की परिभाषा बताइए, विवाह के उद्देश्य बताइए, ठीक है। इस तरीके के बहुत सारे प्रश्न आएंगे जिनको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो विवाह का अर्थ लिखना है कि विवाह का शाब्दिक अर्थ होता है, ठीक है, वधू अर्थात वधू को वर के घर ले जाना। विवाह को परिभाषित करते हुए एक प्रमुख विद्वान जिनका नाम है लूसी मेयर, इन्होंने कहा है कि विवाह की परिभाषा यह है कि वह स्त्री पुरुष का एक, एक ऐसा योग है जिससे स्त्री से जन्मा बच्चा माता पिता के वैध संतान माना जाए। इस परिभाषा में विवाह को स्त्री व पुरुष के ऐसे संबंध के रूप में स्वीकारा गया है जो संतानों को जन्म देते हैं, उन्हें वैध घोषित करते हैं तथा इसके फलस्वरूप माता पिता एवं बच्चों को समाज में कुछ अधिकार परिस्थितियां प्राप्त होती हैं, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे विवाह का अर्थ, ठीक है। और विवाह की परिभाषा अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग लिखी, लेकिन आप इस प्रकार लिख सकते हैं कि विवाह की परिभाषा यह है कि वह स्त्री व पुरुष का ऐसा योग होता है जिससे स्त्री से जो बच्चा होता है, मतलब कि जब शादी होती है तो मान लीजिए कि स्त्री महिला साथ होते हैं तो बच्चा होता है और उसको वैध संतान माना जाता है, ठीक है। तो इस परिभाषा में विवाह को स्त्री व पुरुष के ऐसे संबंध के रूप में समाज में और धर्म में ये सब मान्य है, ठीक है। धर्म ने इसे स्वीकारा है, समाज ने भी इसे, इसे स्वीकारा है। तो इसी प्रोसेस को हम विवाह कहेंगे। और विवाह के कुछ उद्देश्य हैं कि इसलिए विवाह किए जाते हैं, उसकी भी परिभाषा यहाँ पर है और उसके उद्देश्य भी प्रस्तुत हैं और विशेषताएं भी आपको तैयार कर लेना है। तो जैसे विशेषताओं में आपको लिखना है कि विवाह समाज, धर्म एवं कानून द्वारा स्वीकृत संस्था है। भाई विवाह जो है वो समाज भी स्वीकृत करता है और धर्म भी और कानून भी, ठीक है। और साथ साथ में दूसरा विशेषता है कि विवाह द्वारा पति पत्नी की यौन संबंधों की स्थापना का अधिकार प्राप्त होता है, ठीक है। ऐसे जब तक शादी नहीं होती तब तक आप किसी पर लीगली मतलब कि आप उससे मतलब नहीं कर सकते हैं जो एक पति पत्नी करते हैं। लेकिन फिर भी आज की जो कल्चर है, आज की जो रीत रिवाज है, आप लोग दे-, देखते हैं कि गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड किसी से भी किसी का चक्कर चल रहा है, तो ये सब नहीं होनी चाहिए, ये समाज के खिलाफ है, कानून के खिलाफ है, ठीक है। लेकिन फिर भी होता रहता है, तो इससे कोई वो नहीं है। लेकिन जो एक तरीके से बोलते हैं कि सर्टिफिकेट तब आपको प्राप्त होता है जब आप शादी कर लेते हैं, तो आप चाहे जहाँ जाए, चाहे जैसे रहें, जैसे जो भी करें, लीगली करें, ठीक है। बस अगला कि विवाह समाज की अनिवार्य एवं सार्वभौमिक संस्था भी है, ठीक है। तो ये कुछ विशेषताएं हैं, चार पांच आपको तैयार कर लेना बस, और आ गया तो आपको ज़रूर लिखना है, ठीक है। विवाह पे जुड़ा एक क्वेश्चन पक्का आएगा, ज़्यादातर तो आता है कि विवाह की परिभाषा दीजिए और विवाह के उद्देश्य बताइए, ऐसा आता है, विशेषता कम आती है, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि हिंदू धर्म में विवाह के उद्देश्य बताइए। तो हिंदू धर्म में विवाह के कई सारे उद्देश्य जो कि एक एक करके हम आपको बताएँगे, और इसकी जो परिभाषा है वो एक प्रमुख विद्वान है जिनका नाम है मुर्डोक। इन्होंने संसार के विभिन्न भागों में पाए जाने वाली 250 समाजों के विवाह के उद्देश्यों का तुलनात्मक अध्ययन कर यह निष्कर्ष निकाला है कि मानव समाज में विवाह के तीन प्रमुख लक्ष्य हैं। ठीक है, यानी इन्होंने इतना रिसर्च किया, इतना उस पर अपना ध्यान दिया मुर्डोक ने, ठीक है, उससे ये निष्कर्ष निकला कि तीन प्रमुख लक्ष्य क्या हैं शादी जो लोग करते हैं उसके तीन लक्ष्य क्या हैं। ठीक है, पहला है यौन संबंधी इच्छाओं की पूर्ति, ये आप सभी अच्छे से जानते हैं, कोई बताने की आवश्यकता नहीं, ज़्यादा डीप में जाने की आवश्यकता नहीं, यौन चीज़ें आप सब जानते हैं। ठीक है, आर्थिक सहयोग, ठीक है, बच्चों का पालन पोषण, तो भैया शादी होगी तो संबंध बनेगा, फिर उससे बच्चे भी होंगे और आपका आर्थिक सहयोग भी मिलेगा, वही पत्नी पत्नी रहेंगे तो दोनों लोग इनकम करेंगे, या फिर कुछ मान लीजिए ससुराल से कुछ मान सपोर्ट मिल जाता है, या फिर जब पत्नी आ जाती है तो आपको वो कहीं ना कहीं कोई जॉब है या फिर कोई बिजनेस है उसमें भी आपकी हेल्प होती है। ठीक है, तो ये कुछ प्रमुख उद्देश्य हैं, हालाँकि बहुत सारे उद्देश्य, लेकिन ये कुछ प्रमुख है, ध्यान रखेंगे। अब अगला प्रश्न है कि भैया शिक्षा के क्या उद्देश्य हैं, तो शिक्षा के उद्देश्य, पहले तो आपको शिक्षा क्या है परिभाषा आपको तैयार कर लेनी, जैसे ये यहाँ पर प्रश्न दिया गया। उसके बाद शिक्षा के कुछ उद्देश्य होते हैं जिसके आपको जानना चाहिए। पहला जो उद्देश्य है कि भैया भाषा के लिखने बोलने एवं व्याकरण तथा गणित का ज्ञान प्रदान करना। शिक्षा में आप लोगों को मतलब शिक्षा ये इसलिए जारी की गई है लोगों को अनिवार्य और फ्री शिक्षा, जो कि हमारे प्राइमरी मिडिल क्लास के बच्चे हैं जिनको गवर्नमेंट ने पूरी तरह बताया है कि भैया हर एक क्षेत्र में, चाहे वो जैसा भी क्षेत्र हो, वहाँ तक शिक्षा पहुँचनी चाहिए, कोई शिक्षा पे वंचित न रह जाए। ठीक है, तो शिक्षा पे आपके भाई, भाई बच्चा स्कूल जाएगा तो बैठना बोलना, ठीक है, लिखना ये सब सीखेगा, ठीक है, गुणा भाग जोड़ घटाव ये सब करने सीखेगा। ठीक है, तो ये उद्देश्य है। दूसरा है जटिल संस्कृत को समझने के लिए ज्ञान, ज्ञान प्राप्त करना। ठीक है, बहुत सारे रीति रिवाज कुछ ऐसे होते हैं जिस जब आप ज्ञान यानी कि आपके पास अगर आप स्कूल नहीं गए हैं, आपके पास शिक्षा नहीं है, तो आप उससे अपरिचित रहेंगे या फिर अननोन रहेंगे। ठीक है, तो कुल मिला के ये भी बहुत बड़ा, ठीक है, उद्देश्य है कि अगर आपको संस्कृत को समझना है, ठीक है, तो आपको ज्ञान प्रदान करना जरूरी है। और अगला, बच्चों में सामाजिक अनुकूल की क्षमता पैदा करना कि भाई आप जिस समाज में रहे उस तरह की जो रीति रिवाज सिस्टम चला आ रहा है, ठीक, उसको फॉलो करते हुए आगे बढ़ें। आर्थिक अनुकूल के लिए प्रशिक्षण देना, मतलब कि भैया जब पढ़ लिख लोगे तब भाई कोई बिजनेस कर लोगे, नहीं तो कोई नौकरी पा जाओगे। ठीक है, तो प्रशिक्षण और इस सब के लिए भी जरूरी है। अगला है कि संस्कृत में सुधार एवं वृद्धि में योग, भाई शिक्षा अगर आपके पास रहेगी तो आप अपने समाज को और ऊंचा उठा सकते हैं, अपने परिवार को और अच्छे से ले जा सकते हैं, अपने देश का प्रगति करा सकते हैं, देश को उन्नति की ओर ले जा सकते हैं, अपने शहर को, समाज को। तो ये शिक्षा इन्हीं सब काम आती है और शिक्षा का यही उद्देश्य है कि हर इंसान पढ़े, बढ़े और सफल हो, यही उद्देश्य है। शिक्षा की परिभाषा आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है, ये भी पढ़ लीजिएगा, हाई लेवल का क्वेश्चन है, ठीक, कई बार आ चुका है।
शिक्षा की प्रमुख विशेषताएँ, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। इनमें से क्वेश्चन फंसेगा, चाहे शिक्षा की विशेषताएँ, चाहे शिक्षा के उद्देश्य है, चाहे शिक्षा की परिभाषा, पक्का फंसेगा, हमेशा आता है। सामाजिक प्रक्रियाओं से आप क्या समझते हैं, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ चुका है। व्यक्ति अपने स्वयं के प्रयत्नों से अपनी सभी प्रकार की आवश्यकताओं की पूर्ति करने में असमर्थ होता है, मतलब कि वो स्वयं हर चीज़ की जो आवश्यकता है वो पूर्ति नहीं कर सकता, ठीक है। इस कारण उसे दूसरों पर आश्रित रह, मतलब कि दूसरे पर डिपेंड रहना पड़ता है, ठीक है। तो भाई स्वयं हर चीज़ आप अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर सकते, ये इम्पॉसिबल वाली बात है, असमर्थ वाली है। लेकिन आपको अगर आपको पूरी आवश्यकताएँ पूरी करनी है, हालाँकि पूरी आवश्यकताएँ तो किसी की भी नहीं पूरी होती, लेकिन कहीं ना कहीं पूरी आवश्यकताओं की बात कही जाए तो वो कहीं ना कहीं इंसान पे आपको किसी का सहारा लेना पड़ेगा या किसी पर आपको डिपेंड रहना पड़ेगा, ठीक है, तभी आपकी कुछ आवश्यकताएँ पूरी होंगी। वह अन्य लोगों के साथ संपर्क स्थापित करके विचारों का आदान प्रदान करता है, उनसे कुछ लेता है और उनको कुछ देता है, उनको कम या अधिक मात्रा में प्रभावित करता है और स्वयं भी उनसे प्रभावित होता है। इसी क्रिया को अंत क्रिया कहा जाता है। मान लीजिए कि हम हैं, हम मान लीजिए कुछ ज्ञान हमारे पास है, कुछ चीज़ें ऐसी जो हमारे पास है जिसको हम आपको बताएँगे तो आप उससे बहुत ज़्यादा, ठीक है, मोटिवेट होंगे और एक्साइटेड होंगे, ठीक है, और प्रोत्साहन आपको मिलेगा, ठीक है, ताकि आप प्रभावित भी होंगे, ताकि आप कुछ अपने जीवन में या फिर किसी भी क्षेत्र में कुछ कर सकें। और ऐसी कुछ चीज़ें होंगी जो जो हम आपसे सीखेंगे। आप में बहुत सारी ऐसी क्वालिटियाँ होंगी, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होंगी, बहुत सारा ऐसा नॉलेज हैगा जो आप वो शायद मेरे में अंदर में नहीं, वो सब आपके अंदर है। अगर आप वो हमको बताएँगे तो हमारे अंदर भी वो मोटिवेशन आएगा और हमारे भी अंदर एक्साइटमेंट आएगा और हमारे अंदर कुछ करने की जागरूकता बाजेगी, मतलब बढ़ेगी। तो हर इंसान के अंदर कुछ ना कुछ क्वालिटियाँ होती, सर हर इंसान पूरी तरह परफेक्ट नहीं है, ठीक है। तो कुल मिला के अगर आप एक दूसरे से अपना आदान प्रदान करेंगे, ठीक है, तो वहाँ पर एक क्रिया होती है, ठीक है, इस क्रिया को हम अंतः क्रिया कहते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे परिभाषा, पूरी परिभाषा बिल्कुल सिंपल भाषा में प्रस्तुत है, आप पढ़ लीजिएगा, ओके। सामाजिक प्रक्रिया की कुछ आवश्यक तत्व, ठीक है, आवश्यक तत्व आएगा या फिर ऊपर वाला क्वेश्चन जो प्रक्रियाओं से आप क्या समझते हैं, परिभाषा, ओके। सहयोग का अर्थ ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं इसका उत्तर, लेकिन उत्तर दिया गया है, देख लीजिए आपके समस्त, ठीक है, ध्यान से आप लोग देख लेंगे। प्रतिस्पर्धा से जुड़ा कई बार आ चुका, तो ध्यान रखेंगे, प्रतिस्पर्धा के बारे में पढ़ लेंगे, ठीक है। और प्रतिस्पर्धा के चार स्वरूपों का उल्लेख जो है यहाँ पर किया गया है। और मैं आपको बता दूँ, संघर्ष और प्रतिस्पर्धा, इनमें से एक क्वेश्चन हमेशा फंसता है, इस बार भी फंसेगा। और संघर्ष और प्रतिस्पर्धा में दोनों में अंतर आपको तैयार कर लेना, ठीक है। उत्तर आपके समस्त यहाँ पर दिया गया है, तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। सप्तमीकरण ये कभी कदार आता और आता भी है तो ये दीर्घ उत्तरे में लघु उत्तरे में देखने को मिलता है प्रश्न, ठीक है।
अगला कि मानव जीवन में सामाजिक मूल्यों का क्या महत्व है, ठीक है, तो ये भी पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ चुका है, तो इस पर भी आपको फोकस कर लेना है, ठीक है। थोड़ा एकदम सिंपल भाषा में हमने आप लोगों के समस्त उत्तर प्रस्तुत किया ताकि आप तैयार भी कर सकें, ठीक है। और सामाजिक मूल्यों का वर्गीकरण देखिए, ठीक है, एक प्रमुख विद्वान जिनका नाम है स्प्रिंग, ठीक है, ठीक है, क्या नाम है, स्प्रेंगर ने छह प्रकार के मूल्यों का वर्णन किया है, जो कि छह मूल्य यहाँ पर प्रस्तुत है, तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। इसको भी सामाजिक गतिशीलता, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी वाला क्वेश्चन है कि हमेशा ये प्रश्न आपको दीर्घ उत्तरे में हमेशा फंसता है, ठीक है। जहाँ तक मुझे जानकारी है कि जब जब मैंने देखा है प्रश्न फंसा ही फंसा है, इसका उत्तर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। उसके अलावा समाज किसे कहते हैं, समाजशास्त्र किसे कहते हैं, समाज की परिभाषा दीजिए, समाजशास्त्र के ठीक है विशेषताएं बताइए, सामाजिक परिवर्तन, ठीक है, समुदाय, संस्था, ये सारे क्वेश्चन देखिए नीचे जितने भी सब यहाँ पर सारे के सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड है, ठीक है। ये पूरी की पूरी पीडीएफ हम आपको अभी कभी Telegram पे प्रोवाइड करा देंगे, जो छात्र हमें मैसेज करेंगे तो इनमें दिए गए सारे प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा, आपको एग्जाम में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी, ठीक है, बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी, क्योंकि इसमें जो प्रश्न आपको दिख रहे हैं ये सारे प्रश्न पिछले साल और इस बार कई बार पूछे जा चुके हैं, वही है, तो ध्यान से इनका उत्तर तैयार कर लीजिएगा। बिल्कुल सिंपल भाषा में ये पीडीएफ आपको Telegram व्हाट्सएप पे मिल जाएगी। कोई क्वेश्चन हो तो ज़रूर पूछिए। जय हिंद। मुझे ये भरोसा है कि इसमें दिए गए क्वेश्चन अगर आप तैयार करके जाते हैं तो आप पासिंग मार्क पक्का ले आते हैं, कम से कम आपके 40 से 50 नंबर पक्के हो जाएंगे। बाकी जो छात्र ज़्यादा पढ़ना चाह रहे हैं उनको मैं बता दूं, उनके लिए भी एक और पीडीएफ है, ठीक है। अगर वो छात्र कहेंगे कि हमें सर दोनों पीडीएफ चाहिए तो हम दोनों पीडीएफ आपको दे देंगे। तो आपको मैं बता दूं उसी में से सारे प्रश्न आएंगे, एक भी प्रश्न ऐसा नहीं होगा जो बाहर से आएगा, ठीक है। दो पीडीएफ हमारी ऐसी है महासंग्राम है, एक ये है एक और है, लेकिन वो वाली हम कम छात्रों को देते हैं, बहुत कम, ठीक है। लेकिन जो छात्र में मैसेज कर देंगे उनको हम दे, दे भी देंगे, ठीक है। जय हिंद।